हेलो नमस्कार दोस्तों, SB FLOORING TECHNICAL पे आपका स्वागत है। मैं हूं राकेश कुमार। दोस्तों आज मैं इटालियन मार्बल के back site में जो फाइबर रहता है उसको कैसे निकाला जाता है मैं बताने वाला हूं। तो प्लीज़ आप इस video को पूरा देखें, अच्छा लगे तो Like और शेयर ज़रूर करना। दोस्तों जो पहली बार इटालियन मार्बल लगाते हैं उनको मालूम नहीं रहता है कि back site में जो फाइबर रहता है उसको कैसे निकाला जाता है। तो ये है आज अभी आप देख रहे हो जो पहली बार लगाता है उनके साथ में हर बार ऐसा ही होता है। और इससे फाइबर लगाने, ये ग्राइंडर से घिसने से बहुत खुजली भी होती है इसलिए, और काम भी फटाफट नहीं होता है। अभी ये है, है एडवांस तरीका। अभी जो ये आप देख रहे हैं यह बहुत ही फटाफट फटाफट झपाक झपाक फाइबर निकलेगा, क्योंकि हमने बहुत सालों से, बहुत कंटिन्यू बहुत सालों से इटालियन मार्बल लगा रहे हैं। हमारे को रोज़ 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 अनुभव हो गया है फाइबर निकालने का। और दोस्तों जब हम भी पहली बार इटालियन मार्बल लगाए थे तो हम भी ग्राइंडर से घिस घिस के घिस घिस के इसको फिटिंग करते थे, लेकिन बिल्कुल भी काम भी नहीं होता था। तो मैं बहुत ही अच्छा और शॉर्ट तरीका बताने वाला हूँ जिससे इतना फटाफट कितना भी पतला फाइबर दो फटाफट निकलेगा। दोस्तों जब भी अपने को इटालियन मार्बल फिटिंग करने का रहता है तो उसके दो दिन पहले से अपने को पूरे लोट के ऊपर, पूरी थप्पी के ऊपर पानी मार देना चाहिए। दिन में दो बार, दिन में दो बार पानी मारने से पूरा फाइबर गीला हो जाएगा और ये इतना अच्छे से निकलेगा कि आपको बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगेगा और इतना फटाफट काम भी होएगा, बिल्कुल फाइबर से खुजली भी नहीं होगा। मोटा हो और पतला हो, कौन सा भी फाइबर हो, इस प्रकार से झपाक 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 फाइबर निकल जाएगा। अगर कितना भी पतला रहे तो भी अब दो दिन पानी मारेंगे ना तो बहुत फटाफट फाइबर निकलेगा और अपना काम भी भागेगा। दोस्तों मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि यह फाइबर निकालने का तरीका आपको अच्छा लगा रहेगा। और जो भी पहली बार इटालियन मार्बल लगाए तो उसको दो दिन पहले से पानी मार देना चाहिए, तो यह फाइबर बहुत अच्छे से बहुत फटाफट तरीके से निकल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको हमारा video अच्छा लगे तो प्लीज़ Like कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक भी आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe ज़रूर कीजिए और यह video उन लोगों को ज़रूर शेयर कीजिए जो पहली बार इटालियन मार्बल लगा रहे हैं। धन्यवाद।